Hello friends, welcome to Edu Hub online classes. Edu Hub online classes में आपका स्वागत है दोस्तों। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है संधि। आज हम जो है जनरल हिंदी के ऊपर डिस्कस कर रहे हैं। इसका पार्ट वन हमने कल देखा था फ्रेंड्स, जो है संधि का पार्ट वन हमने पूरा डिस्कस किया है, एकदम जो है डिटेल में एनालिसिस कर रहे हैं हम। डेली जो है ये मेरी क्लास सुबह आठ बजे लगती है फ्रेंड्स। आठ बजे हम राजस्थान के लिए जो पटवारी की क्लासेस हैं उसमें हम जो राजस्थान जो सामान्य हिंदी का है भाग उसको हम देख रहे हैं। ये पूरा बाईस नंबर का सेक्शन है दोस्तों। इसके अंदर हम ये ट्राई करेंगे कि पूरे बाईस में से बाईस नंबर हम कवर करें। ठीक है दोस्तों, हमने कल संधि का पार्ट वन देखा है, आज हम जो है संधि का पार्ट टू देखेंगे। देखो दोस्तों, आ, हम अभी पढ़ रहे हैं दीर्घ संधि। दीर्घ संधि में हमने देखा था कि अ प्लस अ मिलकर आ बनता है, अ प्लस आ मिलकर भी आ बनता है, आ प्लस आ बनकर भी आ बनता है और आ प्लस अ बनकर भी आ बनता है, मतलब कि बड़ी मात्रा बनती है। उसी प्रकार से ई में भी छोटी ई छोटी ई मिलकर बड़ी ई बन जाएगी, छोटी ई बड़ी ई मिलकर बड़ी ई बनेगी, बड़ी ई बड़ी ई बनकर भी बड़ी ई बनेगी। ठीक है, छोटा ऊ छोटा ऊ बनकर बड़ा ऊ बनेगा, छोटा ऊ बड़ा ऊ बनकर छोट बड़ा ऊ बनेगा, बड़ा ऊ बड़ा ऊ बनकर भी बड़ा ऊ बनेगा, बड़ा ऊ प्लस छोटा ऊ मिलकर भी बड़ा ऊ बनेगा। तो एक ही चीज ध्यान रखनी है, दीर्घ मतलब बड़ा, दीर्घ मतलब क्या होता है, बड़ी मात्रा वाली संधि बनेगी इसके अंदर। ठीक है, बड़ी मात्रा। तो ये बात इतने में ही खत्म हो जाती है। आप YouTube पे बहुत सारे क्लासेस देखेंगे जो आपको इतना सा समझाकर पांच पांच एग्जाम्पल बता देंगे, लेकिन मैंने फ्रेंड्स कम से कम दस से पंद्रह एग्जाम्पल लिखे हैं एक एक का। वो मैंने इसलिए लिखा है, जितना आप प्रैक्टिस करेंगे उतनी ही आपकी हिंदी जो है सही होगी। मैंने आपको पहले ही बताया था, आपको ये लगता होगा कि बहुत इजी सब्जेक्ट है और ये वास्तव में बहुत इजी है, लेकिन जितनी अच्छी प्रैक्टिस करेंगे आप संधि या किसी भी इसके पूरे हिंदी के ऊपर, उतना ही आप स्ट्रांग होंगे। इसलिए मैंने सभी का, जैसे अ प्लस अ देखा हमने, अब हम आ, अ प्लस अ आ देखेंगे, तो हमने सभी का पंद्रह से बीस जो है इसके एग्जाम्पल लिए हैं, जिससे मैं आपके मन में ये सारी चीजें उतार पाऊं। तो हम स्टार्ट करते हैं आज। अ प्लस अ मिलकर क्या बनता है, आ बनता है। देखो, त्रिपुर प्लस अरी, त्रिपुरारी, त्रिपुर, त्रिपुर, अ उच्चारण आ रहा है ना अ, तो यहाँ पे अ आया और यहाँ पे भी अ आया, तो इन दोनों अ मिलकर क्या बना, आ बना, त्रिपुरारी, त्रिपुरारी बना। क्लियर।
काम प्लस अरी तो कामारी बना, काम प्लस अरी कामारी, कामा, काम धन अरी कामारी बना। उपधन अध्याय उपाध्याय बना, उपधन अध्याय से क्या बना? उपाध्याय बना। स धन अपेक्ष सापेक्ष, स, स के बाद अ, उच्चारण देखो, स अ, लास्ट में अ आ रहा है और अपेक्ष अ, तो अ और अ मिलकर आ बनेगा तो सापेक्ष बनेगा। ब्रज धन अंग ब्रजांग, ब्रज धन अंग क्या बनेगा? ब्रजांग बनेगा। प्र धन आन प्राण बनेगा, क्या बनेगा? प्र धन आन प्राण बनेगा। ठीक है, आगे देखो, पंच प्लस अग्नि, पंच धन अग्नि पंचांगिनी बनेगा, पंचांगिनी। ठीक है, पंच अग्नि से पंचांगिनी बनेगा। शब्द धन अर्थ, शब्द धन अर्थ से क्या बनेगा? शब्दार्थ बनेगा। दिव्य प्लस अंग दिव्यांग बनेगा। दिव्य में हम अगर अंग जोड़ेंगे तो दिव्यांग बनेगा, आ की उच्चारण, आ की मात्रा बन जाएगी। ठीक है, तो यही हम पढ़ रहे हैं कि अ और अ बनकर आ बनता है। ब्रह्म शस्त्र, ब्रह्म अस्त्र ब्रह्मास्त्र बन गया, ब्रह्म अस्त्र ब्रह्मास्त्र बना। श्वेत अंबर श्वेतांबर बना, गीत अंजलि गीतांजलि बना, बीज और अंकुर मिलकर बीजांकुर बना, ज्ञान अभाव मिलकर ज्ञानाभाव बना, फल अपेक्षा मिलकर फलापेक्षा बना, प्र अंगन, प्र अंगन बनकर प्रांगन बना, प्रद अर्पण प्रदापन बना, उत्तर अर्थ उत्तरार्थ बना, उत्तरार्ध बना। ठीक है, तो ये एग्जाम्पल आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं चाहता हूं कि आपके बहुत सारे कॉन्सेप्ट जो है इस लेक्चर के दौरान ही क्लियर हो जाए। ऐसा तो नहीं है कि आप सारी चीज़ें याद कर पाओ, लेकिन जितनी ज़्यादा चीज़ों को देखोगे उसके बेस पर ही आपका जो है संधि सही हो पाएगा। देखो, त्रिपुर अरि त्रिपुरारी, त्रिपुर अरि का क्या बना? त्रिपुरारी बना। देखो दोस्तों, कभी भी लेट नहीं होते। अगर आप आज की दिन से भी पटवारी की तैयारी करो और अगर आपने पहले कोई एग्जाम नहीं दिया तो भी आप एग्जाम को क्रैक कर सकते हो। ये मेरे आपसे वचन है, कथन है। अगर आप रेगुलर आज से भी पढ़ाई करना स्टार्ट कर दोगे तो भी आप पटवारी बन सकते हो। अगर आपको किसी ने ये बोल दिया कि पटवारी के लिए बहुत पढ़ना पड़ता है, तो आप मेरा जो है स्टडी प्लान जो नाम से मेरा वीडियो है उसको देखें और अपना कॉन्फिडेंस बिल्ड करें। ठीक है, तो याद करो इसको, त्रिपुर अरि त्रिपुरारी, मेरे साथ साथ बोलोगे तो याद हो जाएगा। त्रिपुर अरि त्रिपुरारी, काम अरि कामारी, उप अध्याय उपाध्याय, स अपेक्ष सापेक्ष, ब्रज धन अंग ब्रजांग, प्र धन आन प्राण, पंच अग्नि पंचाग्नि, शब्द धन अर्थ शब्दार्थ, दिव्य धन अंग दिव्यांग बन गया। श्वेत प्लस अंबर श्वेतांबर बन गया। भ्रम धन अस्त्र ब्रह्मास्त्र बना। गीत धन अंजलि गीतांजलि बना। बीज धन अंकुर बीजांकुर बना। ज्ञान धन अभाव ज्ञानाभाव बना। फल प्लस अपेक्षा फलेक्षा बना। ठीक है, प्र धन अंगन प्रांगन बना। प्रदा पद प्लस अर्पण पदार्पण बना। और उत्तर धन अर्थ उत्तरार्ध बना। क्लियर है दोस्तों? अब हम देखेंगे कि अ और आ मिलकर भी आ ही बनेगा, लेकिन हम पहले अ और अ देख रहे थे, अब हम अ और आ को जोड़ेंगे। अ और आ को जोड़ने से आ बनेगा। देखो हिम, हिम तो इसमें अ आ गया और इसमें आ, आल्य, लेकिन बना क्या? हिमालय। हिम धन आल्य हिमालय। सत्य धन आग्रह सत्याग्रह, सत्य धन आग्रह से सत्याग्रह बना। नील धन आकाश नीलाकाश बना। साक प्लस आहारी शाकाहारी बना, शाकाहारी। छात्र धन आवास छात्रावास बना, छात्र धन आवास छात्रावास। देव धन आल्य देवालय, देव धन आगमन देवागमन, ठीक है, देवागमन बना। परम धन आत्मा परमात्मा बना, परम धन आत्मा से परमात्मा बना। शुभ प्लस आरंभ शुभारंभ बना। फल धन आहार फलाहार बना। सचिव धन आल्य सचिवालय बन गया। धर्म धन आत्मा धर्मात्मा बना। पहले यहां तक रिव्यू कर लेते हैं एक बार। देखो हम पढ़ रहे हैं कि अ और आ, अ और आ मिलकर भी आ बनेगा। तो हमने पहले पढ़ा हिम प्लस आल्य हिमालय, सत्य आग्रह सत्याग्रह बन गया, सत्य धन आग्रह सत्याग्रह बना। नील धन आकाश नीला आकाश नीलाकाश बना। साका प्लस साक प्लस आहारी, साक प्लस आहारी साका शाकाहारी बना। छात्र धन आवास छात्रावास बना। देव धन आल्य देवालय बना। देव धन आगमन देवागमन बना। परम प्लस आत्मा परमात्मा बना है। शुभ धन आरंभ शुभारंभ, फल धन आहार फलाहार, सचिव धन आल्य सचिवालय बन गया। धर्म धन आत्मा धर्मात्मा बना। गर्भ धन आधान गर्भाधान, पुस्तक धन आल्य पुस्तकालय बना। द्रोण धन आचार्य द्रोणाचार्य बना। ब्रज धन आघात ब्रजाघात बना। पत्र धन आचार पत्राचार बना।
पंच धन आयात पंचायत बना। पवित्र धन आत्मा पवित्रात्मा, पवित्रात्मा, पवित्रात्मा मतलब पवित्र आत्मा। अल्प धन आहार अल्पाहार, अल्प ग्रहण करने वाला अल्पाहार। आगे देखो, सत्य धन आनंद सत्यानंद बना। राम धन आश्रय रामाश्रय बना। वीर प्लस आकुल वीराकुल बना। भय प्लस आकुल भयाकुल बना। शुभ प्लस आगमन शुभागमन बना। शुभ धन आगमन शुभागमन। लोक धन आयुक्त लोकायुक्त बना। कृपा धन आचार्य कृपाचार्य बना। शोक धन आतुर शोकातुर बन गया। पुण्य धन आत्मा पुण्यात्मा बना, पुण्यात्मा बना। ठीक है, गर्भ प्लस आस्य गर्भाशय बना। नीत धन आहार नीताहार बना। भ्रष्ट प्लस आचार भ्रष्टाचार बन गया। देखो, कम से कम 15 से 20 से 25 अगर आप इनके ऊपर प्रैक्टिस करेंगे तो आपकी शब्द शुद्धि भी होगा, वर्ड का मीनिंग भी समझ में आएगा और आपके संधि भी अच्छे होने लगेंगे। देखो, हमने अभी डिस्कस किया अ प्लस आ मिलकर आ बनता है। इसमें हमने देखा कि शुभ प्लस आरंभ शुभारंभ, फल प्लस आहार फलाहार, सचिव प्लस आल्य सचिवालय, धर्म प्लस आत्मा धर्मात्मा, गर्भ प्लस आधा, धा, आधान गर्भाधान, पुस्तक धन आल्य पुस्तकालय, द्रोण धन आचार्य द्रोणाचार्य, ब्रज धन आघात ब्रजाघात बना, पत्र धन आचार पत्राचार, पंच धन आयात पंचायत, पवित्र धन आत्मा पवित्रात्मा, अल्प धन आहार अल्पाहार बना, सत्य धन आनंद सत्यानंद बना, राम धन आश्रय रामाश्रय बना, वीर धन आकुल वीराकुल बना, भय धन आकुल भयाकुल बना, शुभ धन आगमन शुभागमन बना, लोक धन आयुक्त लोकायुक्त बना, कृपा धन आचार्य कृपाचार्य बना, शोक धन आतुर शोकातुर बना, पुण्य धन आत्मा पुण्यात्मा बना। ठीक है, क्या बना? पुण्यात्मा बना।
गर्भ धन आस्य गर्भाशय बना, नित धन आहार नीताहार बना और भ्रष्ट धन आचार भ्रष्टाचार बना। तो दोस्तों समझ में आ रहा होगा आपको सब चीजें, बहुत ज्यादा इजी है, डिफिकल्ट कुछ भी नहीं है। जितना चीजों पे प्रैक्टिस करोगे उतनी चीजें क्लियर होगी। अब हम दीर्घ संधि का जो है दूस-, तीसरा पार्ट, आ प्लस अ मिलकर आ बनेगा। पहले हमने देखा अ प्लस अ आ, फिर हमने देखा अ प्लस आ मिलकर आ, अब हम देख रहे हैं आ प्लस अ मिलकर आ। विद्या, यहाँ पे आ की मात्रा आ गई और यहाँ पे अ आ गया। विद्यार्थी विद्यार्थी, तथा अपि तथापि, परीक्षा अर्थी परीक्षार्थी, युवा अवस्था युवा प्लस अवस्था युवावस्था, सेवा धन अर्थ सेवार्थ, पूर्वा, पूरा धन अवशेष पूरावशेष, परम परा धन अस्त परास्त, पराधन अस्त कैसे परास्त, रेखा धन अंकित रेखांकित, क्या बना रेखांकित, निशा धन अंत निशांत, दीक्षा धन अंत दीक्षांत, आज्ञा धन अनुसार आज्ञानुसार, क्या है आज्ञानुसार, ब्रह्मा धन खंड अंड ब्रह्मांड, ब्रह्मा धन अंड ब्रह्मांड, श्रद्धा धन अंजलि श्रद्धांजलि बन गया। क्लियर? तो आप ये देख रहे हैं कि हम दीर्घ संधि में आ प्लस अ पढ़ रहे हैं। हम देख रहे हैं दीर्घ संधि, दीर्घ संधि में हम आ धन अ, आ में अ जोड़ेंगे तो भी क्या बन के आएगा, आ बन के आएगा। जैसे विद्या, विद्या आ है और अर्थी अ है, तो आ और अ जुड़ा तो आ बनेगा विद्यार्थी। तथा प्लस अपि तथापि, परीक्षा प्लस अर्थी परीक्षार्थी, युवा धन अवस्था युवावस्था, सेवा धन अर्थ सेवार्थ, पूरा धन अवशेष पूरावशेष, पराधन अस्त परास्त, रेखा धन अंकित रेखांकित, निशा धन अंत निशांत, दीक्षा धन अंत दीक्षांत, आज्ञा धन अनुसार आज्ञानुसार, ब्रह्मा धन खंड ब्रह्मांड, ब्रह्मा धन अंड ब्रह्मांड, श्रद्धा धन अंजलि श्रद्धांजलि बन गया। ठीक है, अब हम देखेंगे कि आ और आ को जोड़ने पर भी आ ही बनेगा।
ठीक है, अब हम देख रहे हैं आ और आ को जोड़ने पे आ बनेगा। देखो श्रद्धा आनंद श्रद्धानंद, श्रद्धा में आ है और आ आनंद, श्रद्धा आनंद श्रद्धानंद। रचना आत्मक रचनात्मक, रचना आ और उसमें भी आत्मक में आ आ रहा है तो आ और आ बनकर आ, रचनात्मक। कारा धन आगार कारागार, कारा धन आगार क्या हो गया? कारागार हो गया। श्रद्धा धन आलू श्रद्धालु, महाधन आत्मा महात्मा। प्रतीक्षा प्लस धन, प्रतीक्षा धन आल्य प्रतीक्षाल्य, प्रतीक्षा धन आल्य क्या बना? प्रतीक्षाल्य बना। आत्मा धन आनंद आत्मानंद बना। विद्या धन आल्य विद्यालय, विद्या धन आल्य विद्यालय। कारा धन आवास कारावास। चिकित्सा धन आल्य चिकित्सालय। तथा धन आगात तथागत बना। तो दोस्तों ये एग्जाम्पल थे आ प्लस आ को आपने जोड़ा, आ प्लस आ को आपने जोड़ा तो आ बनेगा। श्रद्धा धन आनंद श्रद्धानंद, रचना धन आन, आत्मक रचनात्मक। उसके बाद है कारा धन आगार कारागार, श्रद्धा धन आलू श्रद्धालु, महाधन आत्मा महात्मा, प्रतीक्षा धन आल्य प्रतीक्षालय, आत्मा धन आनंद आत्मानंद, विद्या धन आल्य विद्यालय, कारा धन आवास कारावास, चिकित्सा धन आल्य चिकित्सालय, तथा धन आगा तथागात बना। क्लियर। अब हम देखने वाले हैं फ्रेंड्स अ और ई, ई और ई को जोड़ने से, ई और ई को जोड़ने से, छोटी ई और छोटी ई को जोड़ने से बड़ी ई बन जाएगी। छोटी ई और छोटी ई को जोड़ने से बड़ी ई बन जाएगी। इसके ऊपर हम विचार करेंगे, अध्ययन करेंगे। देखो रवि छोटी ई, यहाँ पे भी ई छोटी ई, रवि ई, रवि प्लस इंद्र जोड़कर यहाँ पे देखो बड़ी ई बन गई, रविंद्र बन गया। रवि प्लस इंद्र रविंद्र। देखो मैं आपको इसलिए प्रैक्टिस करवा रहा हूँ, आपको लग रहा होगा कि मैं आपका जो ये लेक्चर बहुत लंबा कर रहा हूँ, लेकिन जो मैंने आपको पहले ही बताया था, हिंदी के अंदर शब्द शुद्धि, शब्दों का ज्ञान करना ही बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप सारे संधि समास इसके जितने भी क्वेश्चंस आएंगे एग्जाम में वो आप सब सही कर सकते हैं, वो सब आपको आते हैं, बस प्रॉब्लम होगी शब्दों के पहचान में। तो जितनी बार शब्दों को अपने हाथ से निकालोगे, जितनी बार शब्दों को अपने आंखों से देखोगे, जितनी बार शब्दों का उच्चारण करोगे तभी आपका हिंदी में जो स्कोरिंग है वो 22 में से 22 हो सकता है। इसलिए देखो कि रवि ये छोटी ई की मात्रा थी और यहाँ पे भी ई है, तो छोटी ई छोटी ई मिलकर बड़ी ई में कन्वर्ट हो रहा है। तो रवि प्लस इंद्र रविंद्र हो गया, कवि धन इंद्र कवि कविंद्र हो गया, अभिधन इष्ट अभीष्ट हो गया, कपि प्लस इंद्र कपिंद्र हो गया, प्रति धन इच्छा प्राप्ति इच्छा प्राप्ति धन इच्छा प्राप्ति इच्छा हो गया, प्रति धन एक प्रतीक बन गया, प्रति धन एक प्रतीक बना, अति धन इत अतीत बन गया, कवि धन इच्छा कविच्छा बन गया। ठीक है, ये सब हम अभी तक हम दीर्घ संधि के ऊपर ही डिस्कस कर रहे हैं। मुनि धन इंद्र मुनींद्र बन गया। मैं ऐसा लेक्चर आपको पढ़ा रहा हूं फ्रेंड्स कि आपको इसके बाद किसी भी किताब को हाथ ना लगाना पड़े, ना ही हिंदी के लिए और ना ही राजस्थान के लिए। राजस्थान जीके की भी क्लास बहुत ही शानदार चल रही है, रोज रात को 9 बजे आपको उसकी क्लास मिलेगी। ठीक है, मुनि धन इंद्र मुनींद्र, गिरिधन इंद्र गिरीन्द्र, उसके बाद अधि प्लस इन अधीन, उसके बाद है पति प्रति प्लस इत, इति प्रतीत। ठीक है, उसके बाद है मणि प्लस इंद्र मनींद्र। ठीक है, मणि प्लस इंद्र, इस प्रतीत ऐसे नहीं लिखेंगे, प्रतीत ऐसे आएगा प्रतीत, प्रति की बड़ी मात्रा आएगी और उसके बाद आएगा ये तीत। ठीक है, ऐसे लिखेंगे हम इसको प्रतीत। तो छोटी ई छोटी ई मिलकर बड़ी ई। मणि धन इंद्र मनींद्र, हरि धन इच्छा हरिच्छा, अभिधन इष्ट अभीष्ट बना, और राशि धन इंद्र शशि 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 प्लस इंद्र शशीन्द्र बना, शशि धन इंद्र क्या बना, शशीन्द्र बना। तो ये हमने देखा दीर्घ संधि के छोटी ई छोटी ई मिलकर बड़ी ई का निर्माण करती है। रवि धन इंद्र रविंद्र, कवि धन इंद्र कविंद्र, अभिधन इष्ट अभीष्ट, मुनि धन इंद्र मुनि धन इंद्र मुनींद्र, उसके बाद देखो कपि धन इंद्र कपिंद्र, प्राप्ति धन इच्छा प्राप्तिच्छा, प्रति धन एक प्रतीक, अति धन ईत अतीत, कवि धन इच्छा कविच्छा। फिर हम देखेंगे मुनि धन इंद्र मुनींद्र, गिरि धन इंद्र गिरीन्द्र, अति प्लस इन अधि प्लस इन अधीन, प्रति धन इति प्रतीत, मणि धन इंद्र मनींद्र, हरि धन इच्छा हरिच्छा, अभिधन इष्ट अभीष्ट, राशि धन इंद्र राशिंद्र।
क्लियर हो गया फ्रेंड्स? तो ये कैसे इनका जोड़ बन रहा है इसको आपको ध्यान रखना है। अब हम बात करेंगे छोटी ई और बड़ी ई को मिला दोगे तो बन जाएगा बड़ी ई। छोटी ई बड़ी ई को मिलाने से बड़ी ई बनेगा। गिरी, ये छोटी ई है, यहाँ पे बड़ी ही है तो बड़ी ई बनेगी गिरीश। गिरी धन इस गिरीश, कवि धन इस कविश, मुनि धन ईश्वर मुनीश्वर। ये बड़ी ई से छोटी ई बड़ी ई बड़ी ई मुनीश्वर। परिधन इच्छा परीक्षा, ठीक है, आप परीक्षा ऐसा लिखते हैं हमेशा, आपको पता ही होगा। परिधन इच्छित परीक्षित, अभिधन ईष्या अभिष्या अभिषा, अभिधन ईष्या अभिषा, अधिधन इच्छिक अधीक्षक, अधिधन इच्छक से अधीक्षक, परिधन इच्छक परीक्षक, प्रतिधन इच्छा प्रतीक्षा, किसी की प्रतीक्षा करना, प्रतिधन इच्छा प्रतीक्षा, हरिधन इस हरीश, कपिधन इस कपीस, वारीधन इस वारिस, कपिधन ईश्वर कपीश्वर, मुनिधन ईश्वर मुनीश्वर, क्षिति प्लस इस क्षितिज। तो आप ये देख रहे हैं छोटी ई और बड़ी ई मिलकर बड़ी ई का निर्माण करते हैं। गिरी धन इस गिरीश, कपि धन इस कपीस, मुनि धन ईश्वर मुनीश्वर, परिधन इच्छा परीक्षा, परिधन इच्छित परीक्षित, अभिधन ईष्या अभिष्या, अधिधन इच्छिक अधिच्छिक, परिधन इच्छक परीक्षक, प्रतिधन इच्छा प्रतीक्षा, हरिधन ईश हरीश, कपिधन ईश कपीश, वारिधन ईश वारिश, कपिधन ईश्वर कपीश्वर, मुनिधन ईश्वर मुनीश्वर और क्षितिधन ईश क्षितिज बन जाएगा। अब हम बात करेंगे कि बड़ी ई और छोटी ई, बड़ी ई और छोटी ई को मिलाकर बड़ी ई का निर्माण होता है। देखो मही में बड़ी ई है और यहाँ पे छोटी ई है। मही प्लस धन इंद्र महेंद्र, नदी धन इंद्र नदींद्र, उसके बाद है अवनी धन इंद्र अवनींद्र, यति धन इंद्र यतीन्द्र, नारी धन इच्छा नारीच्छा, देवी धन इच्छा देवीच्छा, सतल सती प्लस इला सतीला, स्त्री धन इच्छा स्त्रीच्छा। ठीक है, तो ये एग्जाम्पल थे कि बड़ी ई और छोटी ई मिलकर भी बड़ी ई का निर्माण करेंगे। जैसे मही में बड़ी ई है और इंद्र छोटी ई है, तो मही धन इंद्र महेंद्र, नदी धन इंद्र नदींद्र, अवनी धन इंद्र अवनींद्र, यति धन इंद्र यतीन्द्र, नारी धन इच्छा नारीच्छा, देवी धन इच्छा देवी इच्छा, सती धन ईला सतीला और स्त्री धन इच्छा क्या होगा? स्त्री इच्छा होगा। क्लियर है फ्रेंड्स? आगे चलें। अब हम बड़ी ई और बड़ी ई को मिलाएंगे, फिर भी बड़ी ई का निर्माण होगा। देखो, नदी प्लस इस नदीस, नदी प्लस इस, इसमें भी बड़ी ई की मात्रा, ये भी बड़ी और यहाँ पे भी बड़ी बन गया नदीस। नारी धन ईश्वर नारीश्वर, ये देखो बड़ी ई। योगी धन ईश्वर योगेश्वर बड़ी ई, योगी ई बड़ी ई, ईश्वर में भी बड़ी ई, योगेश्वर योगेश्वर। रजनी धन ईश रजनीश, मही धन ईश महीश, सती प्लस ईश सतीश और फनी ईश्वर फनीश्वर। तो दोस्तों आज हमने देखा दीर्घ संधि में अ और अ मिलकर आ, आ और अ मिलकर आ, अ आ और आ मिलकर भी आ बनते हैं। फिर हमने देखा छोटी ई छोटी ई बनकर बड़ी ई, बड़ी ई बड़ी ई बनकर बड़ी ई, बड़ी ई और छोटी ई बनकर बड़ी ई, छोटी ई और बड़ी ई बनकर बड़ी ई बनती है। अब रह गया ऊ वाला पार्ट। ये वाला पार्ट हम कल देखेंगे कि ऊ से शब्दों का कैसे निर्माण हो रहा है, ठीक है। लेकिन एक बार हम इसका पूरा का रिव्यू करेंगे, क्योंकि हमें शब्दों, हमें जो ये अक्षरों का ज्ञान शुद्धिकरण करना ही बेहद जरूरी है। जितनी बार चीजों को देखेंगे चीजें उतनी क्लियर होगी। आओ एक बार और देखते हैं। त्रिपुर धन अरि त्रिपुर, त्रिपुरारी, काम धन अरि कामारी, उपधन अध्याय उपाध्याय, साधन अपेक्ष सधन अपेक्ष सापेक्ष, ब्रज धन अंग ब्रजांग, प्रधन आन प्राण, पंचधन अग्नि पंचाग्नि, शब्द धन अर्थ शब्दार्थ, दिव्य धन अंग दिव्यांग बना, भ्रम प्लस अस्त्र ब्रह्मास्त्र, श्वेत धन अंबर श्वेतांबर, गीत धन अंजलि गीतांजलि, बीज धन अंकुर बीजांकुर, ज्ञान धन अभाव ज्ञानाभाव, फल धन अपेक्षा फलापेक्षा, प्रधन अंगन प्रांगन, पद धन अर्पण पदार्पण और उत्तर धन अर्थ उत्तरार्ध बन गया। ठीक है, अब हम बात करेंगे अ और आ मिलकर आ बनेगा। हिम धन आलय हिमालय, सत्य धन आग्रह सत्याग्रह, नील धन आकाश नीलाकाश, साक प्लस आहारी शाका आहारी, यहाँ पे अ है और यहाँ पे आ है। छात्र धन आवास, यहाँ पे अ यहाँ पे आ, छात्रावास। देवधन आलय देवालय, देवधन आगमन देवागमन, परम धन आत्मा परमात्मा, शुभ धन आरंभ शुभारंभ, फल धन आहार फलाहार फलाहार, सचिव धन आल्य सचिवालय, धर्म धन आत्मा धर्मात्मा, गर्भ धन आधन गर्भाधान, पुस्तक धन आल्य पुस्तकालय, द्रोणाधन आचार्य द्रोणाचार्य, ब्रज धन आघात ब्रजाघात, पत्र धन आचार पत्राचार, पंच धन आयात पंचायत, पवित्र धन आत्मा पवित्रात्मा, अल्प धन आहार अल्पा अल्पाहार। देखो सत्य अ में आ जुड़ा सत्य आनंद सत्यानंद, राम आश्रय रामाश्रय, वीर आकुल वीराकुल, भय धन आकुल भयाकुल, शुभ धन आगमन शुभागमन, लोकाधन आयुक्त लोकायुक्त, कृपा धन आचार्य कृपाचार्य, शोक धन आतुर शोकातुर, पुण्य धन आत्मा पुण्यात्मा, गर्भ धन आश्य गर्भाशय, मित धन आहार मिताहार, भ्रष्ट धन आचार भ्रष्टाचार। आपको लग रहा होगा दोस्तों मैं आपको दो दो बार पढ़ा रहा हूँ, लेकिन मैं आपको इसलिए ही पढ़ा रहा हूँ कि आपके ये सारी चीजें क्लियर हो जाए। वीडियो में जितना टाइम आप लगाओ उतने टाइम में आपकी ये पूरी चीजें जो है क्लियर हो जाए, ठीक है। दीर्घ संधि में अब हम आ और आ को जोड़कर आ बनाएंगे। विद्या यहाँ पे आ है और यहाँ पे अ है। विद्यार्थी, तथा धन अपि तथापि, परीक्षा धन अर्थी परीक्षार्थी, युवा धन अवस्था युवावस्था, सेवा सेवा धन अर्थ सेवार्थ, पूरा धन अवशेष पूरावशेष, पराधन अस्त परास्त, रेखा धन अंकित रेखांकित, निशा धन अंत निशांत, दीक्षा धन अंत दीक्षांत, आज्ञा धन अनुसार आज्ञानुसार, ब्रह्म धन अंड ब्रह्मांड, श्रद्धा धन अंजलि श्रद्धांजलि। अब हम आ और आ को जोड़कर आ बनाएंगे। श्रद्धा धन आनंद श्रद्धानंद, रचना धन आत्मक रचनात्मक, कारा धन आगार कारागर, श्रद्धा धन आलू श्रद्धालु, महाधन आत्मा महात्मा, प्रतीक्षा धन आल्य प्रतीक्षालय, तथा धन आगत तथागत, चिकित्सा धन आल्य चिकित्सालय, कारा धन आवास कारावास, विद्या धन आलय विद्यालय, आत्मा धन आनंद आत्मानंद बन गया। अब हम ई की बात करेंगे, छोटी ई छोटी ई बनकर बड़ी ई बनेगी। रवि में छोटी ई है, यहाँ पे भी छोटी ई है, लेकिन रविंद्र में बड़ी ई है। कवि धन इंद्र कविंद्र, अभिधन इष्ट अभीष्ट, कपि धन इंद्र कपिंद्र, प्राप्ति धन इच्छा प्राप्ति इच्छा, प्रति धन इक प्रतीक, अति प्लस इत अतीत, कपि धन इच्छा कविच्छा, मुनि धन इंद्र मुनींद्र, गिरि धन इंद्र गिरींद्र, अधि धन इन अधीन, प्रति धन इत प्रतीत, मणि धन इंद्र मनींद्र, हरि धन इच्छा हरिच्छा, अभिधन इष्ट अभीष्ट, राशि धन इंद्र राशिंद्र बन गया। अब हम बात करेंगे छोटी ई और बड़ी ई बनकर बड़ी ई का निर्माण करेंगे। गिरी धन ईश गिरीश, कवि धन ईश कवीश, मुनि धन ईश्वर मुनीश्वर, परि धन इच्छा परीक्षा, परि धन इच्छित, परि में छोटी ई है और यहाँ पे ये बड़ी ई है, परीक्षित बना। अभिधन ईर्ष्या अभिष्सा बना, अधि प्लस इच्छक अधिच्छक बना, परिधन इच्छक परीक्षक बना, प्रति प्लस इच्छा प्रतीक्षा बना, हरिधन ईश्य हरीश बना, कपिधन ईश कपीस बना, वारिधन ईश वारिस बना, कपिधन ईश्वर कपीश्वर बना, मुनिधन ईश्वर मुनीश्वर बना, छत्ती क्षिति धन ईश क्षितीश बना। ठीक है, अब हम देखेंगे बड़ी ई छोटी ई मिलकर बड़ी ई का निर्माण करेंगे। मही धन इंद्र महींद्र बना, नदी धन इंद्र नदींद्र बना, अवनी धन इंद्र अविंद्र बना अवनींद्र बना, यति धन इंद्र यतीन्द्र बना, नारी धन इच्छा नारीक्षा, देवी धन इच्छा देवीक्षा, सती धन इला सतीला, स्त्री धन इच्छा स्त्रीक्षा बन गया। अब हम बड़ी ई और बड़ी ई को जोड़ेंगे तो बड़ी ई का निर्माण होगा। नदी धन ईश नदीश, नारी धन ईश्वर नारीश्वर, योगी धन ईश्वर योगीश्वर, रजनी धन ईश रजनीश, माही धन ईश महिष, सती धन ईश सतीश और फनी धन ईश फनीश्वर बना। तो दोस्तों ये संधि का पार्ट टू था।
आपको कैसा लगा मुझे कमेंट जरूर करिएगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, Edu Hub online classes, so that आपको जो है हिंदी और राजस्थान जीके की क्लासेस और कंप्यूटर की क्लासेस मिलती रहे और आप उसका अध्ययन करके राजस्थान का पटवार बने। मेरी यही इच्छा है आप लोगों से, ठीक है। आपने जो हमें टाइम दिया उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you friend, have a nice day, bye bye.